अगर आप अरेंज मैरिज कर रहे हो और आपको ऐसे दो जगह से रिश्ते मिले जहाँ पे एक जगह लड़की बहुत ही बड़ी घर से है, देखने में खूबसूरत है, लेकिन खाने बनाने के मामले में उसको सिर्फ पास्ता ही बनाने को आता है, और एक तरफ एक मिडिल क्लास घर की लड़की जो देखने में कुछ खास तो नहीं है, लेकिन वो घर की सारे काम बहुत ही खूबी से करता है, तो आप दोनों में से किसको चूज़ करोगे? नमस्कार, मैं हूँ देव और स्वागत है आपको मेरा यूट्यूब चैनल पे। आज हम बात करेंगे ऐसी कुछ कहानी दो smartassistants के बारे में, google का nesthub और अमेज़न का echoshow5। जी हाँ, ये दोनों का स्टोरी कुछ ऐसा ही है। चलिए हम एक कंपैरिजन करके इसके बारे में देखते हैं। तो डिज़ाइन के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पे nesthub आप सेवन इंच का डिस्प्ले के साथ मिल जाएगा और echoshow5 5.5 इंच का जो बेसिक मॉडल है उसका। तो इसमें echoshow5 का थोड़ा पिरामिड टाइप का शेप है, ऊपर दो माइक्रोफोन का होल है, माइक्रोफोन फारफील्ड माइक्रोफोन का, एक माइक्रोफोन ऑन ऑफ का स्विच है, वॉल्यूम प्लस माइनस, और एक कैमरा ऑन ऑफ का मैनुअल स्लाइडर भी है। तो ये काफ़ी यूज़फुल है। जो स्पीकर का कवर है ये फैब्रिक में है और यहाँ पे नीचे एक एंटी स्लिप ग्रिप है, पैड है, पीछे पावर पोर्ट माइक्रो यूएसबी और एक थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक भी है ऑडियो डिवाइसेस एनालॉग से कनेक्ट करने के लिए। तो ये एक एक्स्ट्रा ऑप्शन दिया गया है इसमें जो काफ़ी अच्छा है। और अगर हम एको सॉरी nesthub के बारे में अगर आप बात करें तो nesthub में आ, आपको इसी तरह का कुछ स्पीकर देखने को मिल जाएगा, वही ब्लैक फैब्रिक में जी लोगो है इस पर, पीछे वॉल्यूम प्लस माइनस का स्लाइडर और एक आ, और भी स्लाइडर है माइक्रोफोन ऑन ऑफ का। सामने से कुछ ऐसा दिखता है जैसे कि एक टैबलेट है स्पीकर का ऊपर, और ये वाइट तरह वाइट कलर का ये एंटी स्लिप रबर पैड है इसमें जो इसको स्टेडी रखने में मदद करता है। तो इसमें कोई आपको कैमरा तो नहीं देखने को मिलेगा। तो इसमें जो सामने आपको देखने को मिलेगा वो सिर्फ आपका दो, एक एम्बिएंट लाइट सेंसर और दो माइक्रोफोन फारफील्ड वाला, और पीछे कोई थ्री पॉइंट फाइव एम का पोर्ट भी नहीं है, यूएसबी पोर्ट भी नहीं है, सिर्फ पावर का जो जैक है वही है। तो यहाँ पे डिज़ाइन लेकिन google का मुझे फिर भी अच्छा लगा। और ये इन दोनों का पावर एडाप्टर है, google का वाइट कलर का फिफ्टीन वाट का है दोनों ही, और अमेज़न का क्यूब शेप में है। और ये पावर पोर्ट भी काफ़ी अच्छा लगता है इन दोनों का, two pin power port adapter है, आ, लेकिन डिज़ाइन इनका इसका भी काफ़ी अच्छा है।
तो अगर डिस्प्ले क्वालिटी के बारे में बात करें तो nesthub का डिस्प्ले बहुत ही अच्छा है। ये घर की जो इंडोर लाइटिंग है इसको एडजस्ट करके ऐसे आपको डिस्प्ले प्रोड्यूस करता है कि लगो मानो कि ये पिक्चर फ्रेम है, तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। ये ऑर्डिनरी एलसीडी है इसमें, लेकिन लगता है कि जैसे एमोलेड स्क्रीन है। तो बहुत ही अच्छा डिस्प्ले क्वालिटी है इसका और इसका जो टेक्नोलॉजी है बहुत ही उम्दा है। अमेज़न का जो echoshow5 है इसका भी डिस्प्ले बुरा नहीं है, लेकिन google के मुकाबले ये कुछ खास नहीं। हालांकि ये जो बेसिक चीज़ें हैं, टाइम दिखाना, एक अच्छा वॉलपेपर शो करना, ये अच्छी तरह से कर लेता है। और बिल्कुल डार्क पे कुछ ऐसा ये ग्लो होता है। तो यहाँ पे google का डिस्प्ले वाकई में बहुत अच्छा है। चलिए आप बात करते हैं साउंड क्वालिटी के बारे में। तो अगर यूज़र इंटरफेस के बारे में बात करें तो google का इसमें कोई एंड्रॉयड वाला सिस्टम नहीं है, एक अलग सा यूज़र इंटरफेस आता है। कुछ इस तरह ये टाइल के हिसाब से ये शो करता है कौन सा लाइट जल रहा है, कितना परसेंट ब्राइटनेस है। तो ये काफ़ी आसान है जल्दी से उस लाइट को ऑन या ऑफ़ करना या ब्राइटनेस को घटाना या बढ़ाना। आप किसी भी ये लाइट्स पे क्लिक करो तो यहाँ पे डिटेल्स में ये शो करेगा ये कलर क्या है इसका। कलर अगर आप चेंज करना चाहो, अगर वो लाइट सपोर्ट करता है तो वो भी हो जाएगा। ब्राइटनेस घटा या बढ़ा सकते हो ईजी एक स्लाइडर से। ये आपका जो स्मार्ट बल्ब है उसका कलर चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे ये ऑप्शंस और जो यूज़र इंटरफेस है काफ़ी स्मूथ है और काफ़ी इंटीग्रेटेड है, काफ़ी इसका जो फ्लेक्सिबिलिटी है काफ़ी अच्छा है। टच के ज़रिए यूज़ करने के मामले में ये यूज़र इंटरफेस एक नंबर का है। और अगर आप लाइट्स के मामले में देखो तो ये लाइट्स यहाँ पे आप इंडिविजुअली भी सिलेक्ट करके ऑन या ऑफ़ कर सकते हो। लेकिन मुझे यहाँ पे जो चीज़ बुरा लगा कि विदाउट वाईफाई या विदाउट इंटरनेट ये कोई भी काम का नहीं है। हाँ, कोई भी स्मार्ट डिवाइस विदाउट इंटरनेट या वाईफाई आपका लाइट्स वगैरह smarthome कंट्रोल नहीं कर सकता है, लेकिन ये आ, सिर्फ आपका टाइम और या वॉलपेपर भी अच्छी तरह से नहीं दिखाएगा। विदाउट इंटरनेट ये कोई भी काम का नहीं है। और यहाँ पे जो अगर आप मीडिया के बारे में बात करो, यहाँ पे आपको नेटफ्लिक्स और यूट्यूब डायरेक्टली इंटीग्रेटेड हो जाएगा। आप अकाउंट सिंक करके आपके नेटफ्लिक्स और यूट्यूब आप देख सकते हो।
और यहाँ पे अगर आपको सिर्फ वाईफाई भी अगर चेंज करना है, वाईफाई का नेटवर्क अगर आप चेंज करना है तो वो भी आपको करने के लिए पूरा डिवाइस रीसेट करना होगा। तो सब कुछ आपको यहाँ पे जो भी करना है आपके होम जो ऐप है, google का होम ऐप, उसी में करना होगा आपके स्मार्टफोन से। यहाँ से कुछ भी नहीं होगा। यहाँ एक वॉलपेपर भी चेंज नहीं होगा और आपका जो वाईफाई अगर चेंज करो तो ये पूरा सिस्टम रीसेट हो जाएगा। तो ये काफ़ी मुश्किल है और काफ़ी ये एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है। वही उस तरफ अगर आप alexa के बारे में बात करो, ये बेसिक चीज़ें जो है, एक ब्लूटूथ सेटिंग में मेनू में जाके कोई भी ब्लूटूथ डिवाइस ऐड या लेस करना, कनेक्ट या डिसकनेक्ट करना, नेटवर्क में जाके कोई भी वाईफाई नेटवर्क में जंप करके जाना, यहाँ से बहुत ही आसान है। तो ये बेसिक जो चीज़ें हैं बहुत ही अच्छे तरह से कर लेता है। हालांकि टच रिस्पॉन्स google की तरह स्मूथ नहीं है। ये जो आपका वॉलपेपर है वो भी शो करता है और अगर वाईफाई या नेट नहीं रहे आपके घर में तो भी ये एक डेस्क क्लॉक की तरह आपका टाइम बराबर शो करता रहेगा, आपके जो वॉलपेपर है वो शो करेगा। तो ऐसे आप इसको भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसका जो कैमरा है ऊपर, इसको आप सिक्योरिटी कैमरा के हिसाब से भी काम करा सकते हो, डेस्कटॉप कैमरा के हिसाब से। इसका ये स्लाइडर वाला जो इंटरफेस है मुझे कुछ खास नहीं लगा। यहाँ पे जो smarthome का जो इंटीग्रेशन है काफ़ी स्लो ये रिस्पॉन्ड करता है। ये जो टाइल्स है आप देख रहे हो, लाइट्स को ऑन ऑफ करने के लिए हर एक लाइट के लिए अलग-अलग टाइल्स आएगा, आप ग्रुप भी कर सकते हो इसको। तो यहाँ पे अगर आप इसको ब्राइटनेस बढ़ा या कमा सकते हो या फिर ऑन या ऑफ कर सकते हो। कलर चेंज करने का कोई ऑप्शन इसमें नहीं है। मेरा डोर कैमरा भी इसमें कनेक्टेड है, लेकिन जब भी मैं इसको स्टार्ट करता हूँ ये alexa में थोड़ा ये स्लोली रिस्पॉन्ड करके आता है, लेकिन nesthub में ये झट से खुल जाता है। तो यहाँ पे google का यूआई बहुत ही अच्छा है, लेकिन यूजेबिलिटी के मामले में alexa का जो इंटीग्रेशन है वो बहुत ही स्मार्ट वे में यहाँ पे अप्लाई किया गया है। लेकिन google को बहुत ही काम करना होगा आपका सेटिंग मेनू में एटलीस्ट अपने डिवाइस को जो क्लॉक है, जो वॉलपेपर है विदाउट वाईफाई वो शो कर सके, ऐसा कुछ google को करना होगा। और ये इसमें का जो मीडिया कंट्रोल है आप देख सकते हो, इसमें अमेज़न प्राइम चलेगा, नेटफ्लिक्स भी चलेगा, लेकिन यूट्यूब डायरेक्टली नहीं चलेगा। उसके लिए आपको एक इसका एक ब्राउज़र के दरकार पड़ेगा, उससे इसके ज़रिए आपको यूट्यूब चल जाएगा। तो कुछ खास प्रॉब्लम नहीं है उस पर, लेकिन google का जो ऑप्टिमाइजेशन है यूज़र इंटरफेस का वो काफ़ी अच्छा है।
Okay Google, turn on Lily.
Sorry, I don't know how to help with that. Here are other things you can try.
Alexa, turn on Lily.
Did you mean Lily?
Yes.
Okay.
तो यहाँ पे ये सबसे इम्पोर्टेंट है वॉइस रिकॉग्निशन और मैं अपने घर में करीब 11 फुट
Okay Google, turn off tulip.
Sorry, I don't know how to help with that.
दूर से ये यूज़ कर रहा हूँ।
Here are other things you can try.
तो आप देख सकते हो google काफ़ी मिस कर रहा है, लेकिन alexa लगभग सब कमांड कैच कर पा रहा है और ठीक से काम कर रहा है।
Alexa, turn off tulip. Okay Google. Okay Google,
मैं अभी कुछ पाँच फुट डिस्टेंस से हूँ ये डिवाइसेस से और अभी भी रिजल्ट्स कुछ वैसा ही है।
switch off Lily. Alexa, switch on Lily.
Okay.
वॉइस रिकॉग्निशन के मामले में जो सबसे इम्पोर्टेंट है किसी भी smartassistant के लिए, alexa
Okay Google, turn off tulip.
Sorry, I don't know how to help with that.
उसमें
Here are other
Hey Google,
बहुत ही अच्छे
things you can
turn off tulip.
परफॉर्म के लिए माना जाता है।
have a look at these pictures.
Hey Google, turn off tulip. Alexa, turn on tulip.
Okay.
Okay Google, turn on lotus. Okay Google, turn lotus color red.
Sorry, I don't know how to help with that. Here are other things you can try.
Alexa, turn lotus color red.
Okay.
Alexa, switch off lotus.
Okay.
Okay Google, who's the smartest, you or Alexa?
I like Alexa's blue light. Her voice is nice too.
तो मुझे ओवरऑल परफॉर्मेंस alexa का काफ़ी बेहतर लगा और ये था मेरा छोटा सा वीडियो smartassistant का कंपैरिजन के बारे में। कैसा लगा बताएगा ज़रूर। Thank you for watching.